नमस्कार, अमन त्रिपाठी के साथ आप देख रहे हैं aam aadmi. आज यानी एक अगस्त से कुछ अहम बदलाव हुए हैं। जहां कमर्शियल रसोई Gas Cylinder सस्ता हुआ है, वहीं अब आयकर रिटर्न भरने पर जुर्माना भरना पड़ेगा। आइए जानते हैं क्या-क्या नियम बदले हैं। आज से 19 किलोग्राम का कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर सस्ता हो गया है। इंडियन ऑयल ने इसके दाम में छत्तीस रुपए की कटौती की है। अब दिल्ली में व्यावसायिक Gas Cylinder एक हजार नौ सौ छिहत्तर रुपए में मिलेगा। पिछले माह यह कीमत दो हजार बारह रुपए थी। वहीं कोलकाता में अब यह दो हजार पंचानवे रुपए में मिलेगा, तो मुंबई में एक हजार नौ सौ छत्तीस में और चेन्नई में दो हजार एक सौ इकतालीस रुपए में मिलेगा। पिछले माह भी कमर्शियल सिलेंडर के दाम कम किए गए थे, जबकि घरेलू रसोई Gas Cylinder पचास रुपए महंगे हुए थे। घरेलू Gas Cylinder के दाम यथावत रखे गए हैं। अभी चौदह दशमलव दो किलोग्राम का रसोई Gas Cylinder दिल्ली में एक हजार तिरपन रुपए में, मुंबई में एक हजार तिरपन रुपए में और कोलकाता में एक हजार उन्यासी रुपए में और चेन्नई में एक हजार अड़सठ रुपए में मिल रहा है। रिटर्न भरने पर पाँच हजार रुपए जुर्माना देना होगा। अब आयकर रिटर्न भरने पर पाँच हजार रुपए जुर्माना लगाया जाएगा। सरकार ने रिटर्न भरने की अंतिम तिथि इकतीस जुलाई तय की थी, जो निकल गई है। अब तक तिथि नहीं बढ़ाई गई है, इसलिए रिटर्न भरने वालों को पाँच हजार रुपए तक जुर्माना चुकाना पड़ेगा। जिनकी आय सालाना पाँच लाख रुपए से कम है, उन्हें विलंब शुल्क बतौर हजार रुपए चुकाने पड़ेंगे। सालाना आय पाँच लाख से ज्यादा होने पर पाँच हजार रुपए जुर्माना देना होगा। बगैर केवाईसी नहीं मिलेगी किसान सम्मान निधि। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ पाने के लिए अब केवाईसी अनिवार्य हो गई है। योजना के लाभ लेने के लिए रजिस्ट्रेशन के साथ केवाईसी कराना होगा। केवाईसी के लिए पुराने हितग्राहियों को इकतीस जुलाई तक का समय दिया गया है, जो कि बीत गया है। जिन लाभार्थियों ने केवाईसी नहीं कराया है, उन्हें पीएम किसान सम्मान निधि की बारहवीं किस्त की राशि नहीं दी जाएगी। आपको बता दें, बैंक ऑफ बड़ौदा ने चेक से भुगतान के नियम बदल दिए हैं। बॉब या बैंक ऑफ बड़ौदा ने आज से चेक से भुगतान के नियम बदले हैं। अब पांच लाख या ज्यादा के चेक के लिए पॉजिटिव पे सिस्टम अनिवार्य होगा। यह बदलाव चेक पेमेंट को सुरक्षित करने और धोखाधड़ी रोकने के लिए किया गया है। इसी के साथ अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे LIKE करें, साथ ही हमारे पेज को LIKE और फॉलो करना ना भूलें। और आगे भी ऐसी वीडियो से जुड़े रहने के लिए बने रहें हमारे साथ, देखते रहें aam aadmi. धन्यवाद।